जय श्री राम भक्तों भक्तों स्वागत है आपका हमारा चैनल Dev Vaani में। भक्तों, आपको हमारी kathaye कैसी लगती हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। भक्तों, हमारी कथाओं को लाइक अधिक से अधिक करें, इन्हें शेयर करें और हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें। भक्तों, आपसे एक गुजारिश है, हमें Instagram पर फॉलो करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा।
जय श्री राम भक्तों भक्तों आज हम कथा श्रवण करेंगे एक राजकुमारी का साधु के ऊपर क्रोधित होना। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, धर्मपुर नगरी में एक राजा राज करते थे जिनका नाम विराट था। उनकी एक अत्यंत सुंदरी पुत्री थी जिसका नाम सुनैना था। उसके रूप की चर्चा दूर दूर तक फैली थी, जिससे प्रभावित हो कई राजकुमार, कई मंत्रियों के पुत्र, धनिकों के पुत्र आदि कुलीन युवक उससे विवाह करना चाहते थे। किंतु उसके पिता विराट ने निश्चय किया था कि वह अपनी सर्वगुण संपन्न कन्या का विवाह उसी की तरह आकर्षक और रूपवान व्यक्ति से करेंगे। तमाम लोगों के उसने सुझाव ठुकरा दिए कि युवक यौवन क्षणिक हैं, गुण को महत्व दो। वह अपनी इच्छा के अनुरूप योग्य वर की तलाश करता ही रहा। उसने किसी भी व्यक्ति की बात को नहीं माना। कुछ समय बाद एक साधु, जो कि नवयुवक ही था, भ्रमण करते हुए उस नगरी के वन में एक वृक्ष के नीचे ध्यानमग्न बैठा था। उधर से गुजरते हुए राजा विराट ने उन्हें देखा। साधु के अपने रूप, गुण, आचार व्यवहार से किसी को भी वशीभूत कर लेने वाली छवि से उसका भी मन प्रभावित होना स्वाभाविक ही था। उसने उन्हीं से अपनी कन्या का विवाह करने का निश्चय कर लिया और घर लौट अपनी पत्नी को इस बारे में विस्तार से बात की। उसके बताए विवरण से उसकी पत्नी भी काफी प्रभावित हुई। अपनी पुत्री का अच्छी तरह श्रृंगार कर वह इस युवक के दर्शन के लिए चलने का निश्चय किया। सुनैना जो पहले से ही इतनी अत्यंत सुंदर थी, इस श्रृंगार के बाद वह किसी देवलोक की परियों के समान लग रही थी। तैयार हो वे सभी उस साधु के स्थान पर पहुंचे। वृक्ष के नीचे अपने आसन पर बैठे साधु को देखते ही राजा विराट अपनी पुत्री का हाथ पकड़ उनके समक्ष गया और विनय पूर्वक निवेदन किया कि हे तपस्वी, आपका स्वरूप अत्यंत आकर्षक है। मेरी पुत्री सुनैना भी अत्यंत रूपवती है और आपके सर्वथा योग्य है। कृपया इसे अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करें। साधु शांत मुद्रा में तटस्थ भाव से उन्हें देखा और उनकी मनोदशा का अध्ययन कर रहे थे। सुनैना भी उनके रूप को निहारती हुई उनके उत्तर की प्रतीक्षा कर रही थी। साधु ने अपनी धीर गंभीर वाणी से कहा, मुझे इस मलमूत्र से भरे हुए शरीर से कोई लगाव नहीं, मेरा पैर भी इसे स्पर्श नहीं करना चाहता। मैं तो एक विरक्त साधु हूँ। राजा विराट ने उन्हें कई प्रकारों से समझाना चाहा, किंतु साधु ने विनम्रता से समझाया कि वह संसार त्याग चुके हैं, वह काम वासना सहित सभी विकारों का पूर्णतः त्याग कर चुके हैं। ऐसे में अब वो विवाह कर सांसारिक जीवन में कैसे प्रवेश कर सकते हैं।
साधु के व्यक्तित्व, उनकी वाणी, उनके विचारों से प्रभावित हो राजा और रानी उनके सम्मुख बैठे ही रहे। किंतु बात यहीं खत्म नहीं हुई। किंतु साधु की अस्वीकृति ने सुनैना के अभिमान को आहत किया। उस नवयुवक साधु के प्रति ईर्ष्या उसके अंदर ही अंदर आत्मघाती विष का निर्माण कर रही थी। अपने भाई के संरक्षण में रहती सुनैना पर वीरपुर के राजकुमार अभय की दृष्टि पड़ी। उसके रूप से मोहित हो उसने उसके लिए विवाह प्रस्ताव भेजा, जिसे स्वीकार कर लिया गया। सुनैना उनकी पूर्व पत्नियों रेणुका और सुरभि के समान महाराज अभय की पटरानी बन गई। रूप के साथ अब उस पर सत्ता और प्रभुता का भी प्रभाव बढ़ता गया, जिसने उसे और भी अहंकारी बना दिया। द्वेष और ईर्ष्या तो उसके अंदर भरा ही था, वो अब और मजबूत होता हुआ बाहर निकलने का अवसर ढूंढने लगा। जल्द ही उसे इसका अवसर मिला। एक दिन रानी सुनैना को पता लगा कि वही साधु उसके नगरी में आने वाला है। उसने लालच प्रलोभन के माध्यम से पूरे शहर में प्रचार करा दिया कि साधु कपटी है। नतीजतन नगर में पहुंचने पर साधु को अपमान झेलना पड़ा। इससे दुखी हो साधु के शिष्यों ने कहा, गुरुदेव, आपका अपमान हमसे सहा नहीं जाता, हम किसी अन्य नगरी में चलते हैं। साधु ने उन्हें विविध प्रकार से समझाते हुए कहा कि जैसे युद्ध में हाथी धनुष से छोड़े हुए बाण को सहन करता है, वैसे ही मैं भी कटु वचन को सहन करूंगा, क्योंकि संसार में दुष्ट लोग ही अधिक हैं। झूठ के पांव नहीं होते, सत्य सामने आता ही है। धैर्य रखो शिष्य। और वह समय भी आया जब पटरानी रेणुका की एक दासी प्रतिदिन रानी के लिए फूल खरीद कर लाती थी। एक दिन मार्ग में उपवन में भारी भीड़ देख उसमें भी उत्सुकता जागी। अपार भीड़ के मध्य भी शांति को देख उसे अचरज हुआ। वह भी उनके साथ शामिल हो गई। थोड़ी देर में साधु का pravachan आरंभ हुआ। उनके विचारों और व्यक्तित्व से वो इतनी प्रभावित हुई कि अब रोज ही उनके उपदेश सुनने जाने लगी। उसके व्यवहार और व्यक्तित्व में भी इसके परिवर्तन दिखने लगे। यह परिवर्तन उसकी स्वामिनी रेणुका से भी छुपा न रहा। उसके अनुभव सुन रानी स्वयं भी उस साधु के उपदेश सुनने जाने लगी। यह सब जान सुनैना का क्रोध और बढ़ गया। उसने अपनी ईर्ष्या में साधु के साथ रेणुका को भी शामिल कर लिया और उसके विरुद्ध भी अब महाराज अभय को भड़काने लगी। शुरू में तो महाराज इसे स्त्री ईर्ष्या समझते रहे, मगर लगातार कान भरे जाते रहने का प्रभाव उन पर भी होने लगा। इसी के वशीभूत होकर उन्होंने रेणुका के वध के लिए उस पर तीर चला ही दिया। किंतु उससे भी आश्चर्यजनक यह कि युद्ध कला में प्रवीण महाराज अभय का निशाना चूक गया। इससे एक और जहां महाराज चौंक गए, वहीं सुनैना भी हताश होकर घबराकर भाग गई। इससे महाराज को संदेह हुआ। उन्होंने सच्चाई का पता लगवाया तो रेणुका के निर्दोष होने की बात सामने आई। महाराज ने इसके प्रायश्चित स्वरूप उससे कोई भी इच्छा प्रकट करने को कहा। रेणुका ने इच्छा व्यक्त की कि जब तक वह साधु इस नगर में है तब तक उसका सत्संग उपदेश प्रतिदिन हमें मिला करे। महाराज ने उनकी इच्छा का सम्मान करते हुए साधु के पास आमंत्रण भिजवाया। साधु ने तो स्वयं आना स्वीकार नहीं किया, किंतु अपने शिष्य को उपदेश देने के लिए वहां भेज दिया।
शिष्य प्रतिदिन राजभवन में उपदेश देने आने लगे और रानियों सहित सारे राजकर्मी उनसे लाभान्वित होने लगे। इस क्रम में महाराज और शिष्य के मध्य भी कई बार विभिन्न विषयों पर चर्चा होती रही, जिससे महाराज को उस साधु के बारे में सारी बात का पता लगा। महाराज ने उस साधु के शिष्यों और उस साधु को सभी प्रकार के सहायता प्रदान की। इसके विपरीत सुनैना की सारी कुटिलताएं और षड्यंत्र विफल होते जा रहे थे, जिसने उनमें हताशा, ईर्ष्या और क्रोध काफी बढ़ा ही दिया था। जिस व्यक्ति से ईर्ष्या में वो क्या से क्या बनती जा रही थी, उससे अप्रभावित उनकी उपस्थिति उनके महल तक हो आई थी। ईर्ष्या की अग्नि में जलती वो सही गलत, उचित अनुचित आदि की सुधबुध खो बैठी थी। उसने एक बड़ा कदम उठाया और सुनियोजित षड्यंत्र रच रेणुका के महल में आग लगवा दी। इस अग्निकांड में रानी रेणुका को संभलने का अवसर भी न मिल पाया और वो अपनी सखियों के संग जलकर राख हो गई। इस हृदय विदारक घटना से राजा अभय काफी विचलित हुए। समय के साथ वह जान गए कि यह मात्र एक दुर्घटना नहीं, बल्कि सुनैना द्वारा रचित एक षड्यंत्र था। उन्होंने उसे कठोर दंड देने का निश्चय किया। सुनैना के सभी रिश्तेदारों को पुरस्कार दिए जाने का प्रलोभन दे राजमहल बुलवाया गया, जहां उन्हें कमर तक भूमि में गाड़ उनके ऊपर घास फूस रखकर आग लगा दी। राजमहल तीव्र चीख पुकार से गूंज उठा। इन चीखों में सुनैना की भी चीख सम्मिलित थी। उसकी अपने रूप पर अहंकार, इस अहंकार को ठेस पहुंचने से उपजे क्रोध और ईर्ष्या ने उसके यह भयावह परिस्थिति रच दी थी। वहां मौजूद सभी इस घटना के विभिन्न पहलुओं पर अपने हृदय में विचार कर रहे थे। इसमें वो परिवार भी शामिल था जिसने उस साधु के सामने विवाह का प्रस्ताव रखा था। इस घटना और अपने प्रस्ताव के औचित्य पर विचारता वह स्वयं को समझा रहा था कि एक साधु के दायित्वों और लक्ष्य के मध्य उसे बाधा नहीं बनना चाहिए। सभी जन अपनी अपनी समझ से इस घटना के बारे में चिंतन कर रहे थे। तभी उस साधु ने वहां प्रवेश किया, जिससे सारे उस साधु के मुख को देखते रहे। उस साधु ने वहां मौजूद सब लोगों से कहा, जब तक पाप का फल नहीं मिलता तब तक मूर्ख उसे मधु के समान मीठा समझता रहता है, किंतु जब उसका फल मिलता है तब मूर्ख दुख को प्राप्त होता है। भक्तों, आपको यह कथा कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं। भक्तों, हम अपने विचार और सुझाव हमें Instagram पर जरूर दें, जहां हम आपके विचारों और सुझावों के बारे में आपसे बातचीत करेंगे और आपके प्रश्नों का उत्तर देंगे। भक्तों, Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उधर जाकर हमें फॉलो कर सकते हैं। जय श्री राम। भक्तों भक्तों Devvaani की तरफ से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप सबने हमारे चैनल को बहुत सहयोग दिया और हमारी वीडियो को बहुत पसंद किया, जिस वजह से हमें YouTube की तरफ से ज्वाइन बटन का ऑप्शन मिला, जहां पर आप हमें ज्वाइन बटन पर क्लिक करके हमें ज्वाइन करें, जिसके लिए आपको उनतीस रुपये या उनसठ रुपये का चार्ज देना पड़ेगा। जो हमें ज्वाइन करेगा उन्हें हम कई तरह की सुविधाएं देंगे और उनके कमेंट्स का जवाब देंगे। यहाँ हम आपको कथा कहानियों के टिप्स भी देंगे और हम आपके सुझाव पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करेंगे और हम आपका नाम वीडियो में ज़रूर लेंगे। धन्यवाद।